हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel villagers concept में। तो फ्रेंड्स, आज के सेशन में हम लोग एक बार फिर से BSSC के लिए जो मॉडल प्रैक्टिस सेट कवर कर रहे हैं SK Jha Sir के द्वारा जो बुक लॉन्च किया गया है आज पब्लिकेशन का। तो इस क्रम में आज हम लोग देखने जा रहे हैं इस बुक का प्रैक्टिस सेट नंबर ग्यारह। ठीक है, टोटल 150 प्रश्न हम लोग इसमें कवर करेंगे, जिसमें से मैथ और रीजनिंग का जो क्वेश्चन होगा वो आप लोग खुद से सॉल्व कर लीजिएगा, उसका आंसर की हमारे टेलीग्राम चैनल पे उपलब्ध करा दिया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसको शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं प्रैक्टिस सेट ग्यारह का यहाँ पे पहला क्वेश्चन इसमें क्या दिया हुआ है। तो कह रहा है इस पे कि भारत में प्रमुख बुद्ध संरचनाओं में से एक सारनाथ में स्तूप का निर्माण महान मौर्य राजा अशोक द्वारा किया गया था। सही आंसर इस क्वेश्चन का यहाँ पे देखिए धमेख हो जाएगा। ठीक है, सारनाथ के समीप स्थित धमेख जो है एक बहुत विशालकाय स्तूप है और यह बौद्ध धर्म से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दो होगा। इसमें कह रहा है कि प्रसिद्ध बाघ गुफा चित्र में पाए जाते हैं, यानी कहाँ पाए जाते हैं? तो यह मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं, याद रखिएगा। प्रसिद्ध बाघ गुफा चित्र जो है यह मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। नेक्स्ट है कि ऋग्वैदिक युग की पवित्र नदी जिसके इर्द गिर्द ऋग्वैदिक सभ्यता फली फूली थी, वह कौन सी नदी थी? राइट आंसर है वह नदी थी सरस्वती नदी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ऋग्वैदिक सभ्यता जो है यह सरस्वती नदी के किनारे फली फूली, एक ऐसे क्षेत्र में जिसमें अब आधुनिक भारतीय राज्य हरियाणा और पंजाब शामिल है, यह भी याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि किस मुगल सम्राट के शासन के दौरान भारतीय मुगल चित्रों का उद्गम हुआ था? राइट आंसर यहां पे हुमायूं हो जाएगा। ठीक है, मुगल मुगल पेंटिंग की उत्पत्ति जो है यह हुमायूं के शासनकाल के दौरान हुई थी और मुगल चित्रकला जो है यह भारतीय, फारसी और इस्लामी शैलियों का एक विशेष संयोजन दर्शाती है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा हुमायूं। नेक्स्ट है कि हुमायूं का मकबरा के वास्तुकार कौन थे? हुमायूं के मकबरा के वास्तुकार कौन थे? राइट आंसर मिराक मिर्जा घिगाई हो जाएगा, घियाई हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर घियाई यहाँ पे नहीं घियात हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हम्पी के स्मारकों के समूह का निर्माण किसने किया? सही आंसर है हरिहर और बुक्का हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। हम्पी के स्मारकों के समूह का निर्माण किसने किया था? तो हरिहर एवं बुक्का ने किया था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे। अब क्वेश्चन नंबर सात, तैमूर द्वारा दिल्ली में किस एडी में आक्रमण ने तुगलक साम्राज्य के अंत को चिन्हित किया?
सही है तेरह सौ अंठानवे एडी यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, तेरह सौ अंठानवे, ऑप्शन नंबर बी जो है इसका यहाँ पे सही आंसर होगा। उसके बाद कह रहा है कि राजेंद्र प्रथम किसके पुत्र थे? सही है राजा राजा प्रथम, राज राजा प्रथम के पुत्र थे राजेंद्र प्रथम। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी जो है इसका यहाँ पे सही आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस ने अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में बंगाल में किसकी स्थापना की? सही आंसर इस क्वेश्चन का यहाँ पे ओरिएंटल एसोसिएशन हो जाएगा। ठीक है, ओरिएंटल एसोसिएशन जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है रॉलेट एक्ट की प्रतिक्रिया के रूप में आ, खाली जगह दिया हुआ है को राष्ट्रीय अपमान दिवस मनाया गया था, यानी कि कब राष्ट्रीय अपमान दिवस मनाया गया था? तो यह मनाया गया था 6 अप्रैल 1919 ईस्वी को। ठीक है, रॉलेट एक्ट की प्रतिक्रिया के रूप में 6 अप्रैल 1919 को राष्ट्रीय अपमान दिवस के रूप में आयोजित किया गया था। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। 1920 के खिलाफत आंदोलन किसके समर्थन में आयोजित किया गया था? सही है तुर्की के समर्थन में। 1920 का जो खिलाफत आंदोलन था वह तुर्की के साथ हुए अन्याय के विरोध के रूप में आयोजित किया गया था। तो यहाँ पे तुर्की हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 12। इस पे कह रहा है कि सारागढ़ी की लड़ाई किस वर्ष में लड़ी गई थी? सारागढ़ी की लड़ाई किस वर्ष में लड़ी गई थी? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा देखिए ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ संतानवे ईस्वी हो जाएगा। ठीक है, सारागढ़ी की लड़ाई जो है यह 12 सितंबर, याद रखिएगा बारह, बारह सितंबर अठारह सौ संतानवे को ब्रिटिश भारतीय साम्राज्य और अफगान आदिवासियों के बीच तिराह अभियान से यह पहले लड़ी गई थी। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा यहाँ पे सही आंसर। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। इसमें है कि पहला आंग्ल वर्मा युद्ध पर हस्ताक्षर के साथ समाप्त हुआ था, यानी कि किस संधि के हस्ताक्षर के साथ समाप्त हुआ था? तो याद रखिएगा यह यंदाबो की संधि के साथ जो है समाप्त हुआ था। ठीक है, यंदाबो की संधि के हस्ताक्षर के साथ जो है यह समाप्त हुआ था। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर होगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें है कि सितंबर 1920 के भारतीय कांग्रेस विशेष अधिवेशन का आयोजन कहाँ में किया गया था? तो यह किया था, किया गया था देखिए कलकत्ता, जो कि अभी कोलकाता जिसे कहा जाता है, यहाँ पे किया गया था। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका यहाँ पे राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1923 का झंडा सत्याग्रह या ध्वज सत्याग्रह किस शहर में आयोजित किया गया था?
तो यह आयोजित किया गया था नागपुर में। ठीक है, कहाँ पे आयोजित किया गया था? यह नागपुर में आयोजित किया गया था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ बी जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारतीय राज्य सिक्किम किस देशों के साथ अपनी सीमा को साझा नहीं करता? तो चलिए पहले इसका ऑप्शन देख लेते हैं। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, नेपाल है, बांग्लादेश, भूटान और चीन है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, बांग्लादेश के साथ। ठीक है, भारतीय राज्य सिक्किम जो है यह बांग्लादेश के साथ सीमा साझा नहीं करता है और सिक्किम जो है यह पूर्वोत्तर भारत का एक राज्य है, याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद जो नेक्स्ट है, कह रहा है इसमें कि कहाँ भागीरथी और अलकनंदा मिलकर गंगा बन जाती है। कहाँ बन जाती है? तो यह बन जाती है देखिए देवप्रयाग में। ठीक है, देवप्रयाग में भागीरथी एवं अलकनंदा नदी मिलकर गंगा बन जाती है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सिंगलीला राष्ट्रीय उद्यान इनमें से किस राज्य में स्थित है? सही आंसर है पश्चिम बंगाल। सिंगलीला राष्ट्रीय उद्यान जो है यह पश्चिम बंगाल में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर। यह पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग जिले में एक राष्ट्रीय उद्यान है, यह भी याद रखिएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे। कह रहा है इसमें कि वर्कला, चौरा, चवक्कर और नाटिका किस राज्य के समुद्र तट है? तो यह हो जाएगा देखिए यह केरल राज्य के समुद्र तट है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद निम्नलिखित में से अधिकतम जैव विविधता किसमें होती है? तो यह होती है देखिए उष्ण कटिबंध क्षेत्र में। अधिकतम जैव विविधता जो है यह उष्ण कटिबंध क्षेत्र में होता है। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका यहाँ पे सही आंसर होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा किसके तहत राज्य बन गए? तो यह बना था देखिए उत्तर पूर्वी क्षेत्र पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर के तहत। ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा जम्मू और श्रीनगर को जोड़ने वाले प्रवेश द्वार के रूप में जाना जाता है? कौन सा दर्रा है वो? तो फ्रेंड्स वह दर्रा है बनिहाल दर्रा। ठीक है, बनिहाल दर्रा जो है यह भारतीय राज्य जम्मू और कश्मीर को बाहरी हिमालय और दक्षिण में मैदानी इलाकों में कश्मीर घाटी से जोड़ता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ सी जो है इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस पे है निम्नलिखित में से कौन ओजोन परत को नष्ट करता है? सही है यहाँ पे क्लोरीन हो जाएगा। ठीक है, क्लोरीन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। कह रहा है इसमें ओरियन तारामंडल का दूसरा नाम क्या है? तो इसका दूसरा नाम यहाँ पे देखिए हंटर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है, भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किस संशोधन के द्वारा यह प्रावधान किया गया कि चुनाव के बाद किसी अन्य राजनीतिक दल में शामिल होना अवैध माना जाएगा?
सही है, यहाँ पे देखिए बावनवां जो संविधान था, संशोधन जो हुआ था उसी के तहत ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। संविधान का बावनवां संशोधन अधिनियम 1985 भारत में दल बदल निरोध से संबंधित प्रावधान प्रदान करता है। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय ने इंटरनेट की पहुंच को मौलिक अधिकार घोषित किया है, किस अनुच्छेद के तहत? तो यह है अनुच्छेद 19 के तहत। ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय ने भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 के अंतर्गत इंटरनेट को मौलिक अधिकार घोषित किया है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पे सही आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परमादेश रीट का क्या अर्थ है? सही आंसर है हमारा आदेश है। परमादेश रीट का क्या अर्थ है? हमारा आदेश है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर होगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे इस पे। मलिमठ समिति की रिपोर्ट निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? सही आंसर है आपराधिक न्याय प्रणाली में सुधार से संबंधित। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद भारतीय संसद के संदर्भ में शून्यकाल क्या है? राइट आंसर है प्रश्नकाल के तुरंत बाद का जो समय होता है उसे क्या कहा जाता है? शून्यकाल कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए होगा। प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को शून्यकाल कहा जाता है। यह भारतीय संसद की अनूठी विशेषता है जिसमें सदस्य इस समय के दौरान अध्यक्ष को पूर्व सूचना देकर महत्वपूर्ण मुद्दों को उठा सकते हैं। ठीक है, और इस काल के दौरान सदस्य बिना किसी पूर्व सूचना के बहुत महत्वपूर्ण मामलों को भी उठा सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। आप चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो जाएगा तीस। इस पे है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में जनसंख्या के किसी विशेष समूह द्वारा बोली जाने वाली भाषा को लेकर विशेष प्रावधान किए गए हैं? सही है अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस के तहत। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है स्थानीय सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली में शामिल नहीं है इनमें से कौन? तो देखिए ग्राम समिति जो है यह स्थानीय सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली में शामिल नहीं है। ऑप्शन नंबर यहाँ बी जो है यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली में ग्राम पंचायत, ब्लॉक और पंचायत समिति एवं जिला परिषद जो है वह शामिल है। इसमें ग्राम समिति जो है शामिल नहीं होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि संविधान के किस अनुच्छेद के तहत पंचायती राज गठन का प्रावधान है? तो वह हो जाएगा देखिए अनुच्छेद 243 के तहत। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 243 के अंतर्गत पंचायती राज के गठन का प्रावधान है और पंचायती राज को वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत संवैधानिक दर्जा दिया गया था। तो यह भी याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस पांच के अनुसार नगर पालिका का सदस्य बनने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु कितनी है?
राइट आंसर है 21 वर्ष हो जाएगा इसका यहाँ पे, ठीक है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 243 पांच के अनुसार नगर पालिका का सदस्य बनने के लिए आवश्यक जो न्यूनतम आयु है वह है 21 वर्ष। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही। अगला क्वेश्चन में कह रहा है कि गरीबी को दूर करने और आत्मनिर्भरता प्राप्त करने का उद्देश्य किस पंचवर्षीय योजना से जुड़ा था? सही आंसर है देखिए यह पांचवी पंचवर्षीय योजना से जुड़ा था। ऑप्शन नंबर बी होगा। गरीबी हटाओ पंच पांचवी पंचवर्षीय योजना के समय इंदिरा गांधी द्वारा जो है यह दिया गया नारा था, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद अगला क्वेश्चन में कह रहा है कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया था? तो यह पारित किया गया था फ्रेंड्स 2005 ईस्वी में। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम जो है यह 7 सितंबर, याद रखिएगा 7 सितंबर 2005 को जो है प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह की यूपीए सरकार के अधीन पारित किया गया था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है कि बारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? सही आंसर है तेज और अधिक समावेशी विकास। बारहवीं पंचवर्षीय योजना का क्या उद्देश्य था? तो वह था तेज और अधिक समावेशी विकास। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कह रहा है इसमें कि मांग का नियम कहता है कि किसके बीच एक विपरीत संबंध है? तो वह है देखिए किसी वस्तु की मांग और उसकी कीमत के बीच। ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में कुल वन क्षेत्र कितना प्रतिशत है? राइट आंसर होगा देखिए यहाँ पे 21.05 प्रतिशत। 2011 की जनगणना जनगणना के अनुसार भारत में कुल वन क्षेत्र जो है वह 21.05 प्रतिशत। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे अधिक ग्रामीण आबादी है? तो वह राज्य है उत्तर प्रदेश। 2011 की जनगणना के अनुसार जो है उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक ग्रामीण आबादी है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। बात करें अगर शहरी आबादी की तो महाराष्ट्र में जो है देश की सबसे ज्यादा शहरी आबादी है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे चालीस नंबर क्वेश्चन होगा। कह रहा है कि आयु के आधार पर किसी राष्ट्र की जनसंख्या के सामान्यतः कितने व्यापक श्रेणियों में बांटा गया बांटा जाता है? तो टोटल यहां पे तीन हो जाएगा, तीन श्रेणियों में बांटा जाता है। ऑप्शन नंबर यहां डी जो है सही हो जाएगा। उसके बाद है कि गुवाहाटी की चित्रांचल पहाड़ी पर किसका मंदिर स्थित है? राइट आंसर नवग्रह का मंदिर स्थित है। गुवाहाटी की चित्रांचल पहाड़ी पर नवग्रह मंदिर जो है यह स्थित है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर होगा। आप चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कह रहा है कि खांडवी भारत के किस राज्य का पकवान है?
सही आंसर है गुजरात का। खांडवी जो है यह भारत के गुजरात राज्य का एक पकवान है। ऑप्शन नंबर यहाँ बी इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। इसमें कह रहा है कि तिप्पन्नी नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तिप्पन्नी नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो याद रखिएगा यह संबंधित है भारत के गुजरात राज्य से। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। आइए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। कह रहा है कि ये ट्विडल किस खेल से संबंधित है? सही आंसर है टेबल टेनिस से। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से मंगोलिया की राजधानी क्या है? राइट आंसर उलान बटोर जो है यह मंगोलिया की राजधानी है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि मैबाबाने किसकी राजधानी है? ऑप्शन दिया हुआ है कैप वर्डे है, गैबोन है, बेनिन है। एक ऑप्शन इधर और दिया हुआ है, इसको देख लीजिए पहले। ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ देखिए स्वाजीलैंड। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी स्वाजीलैंड ही हो जाएगा। उसके बाद चलिए अब अगला क्वेश्चन देखेंगे। इसमें कह रहा है कि हाल ही में कौन सा विश्वविद्यालय अपना खुद का सैटेलाइट लॉन्च करेगा? कौन सा विश्वविद्यालय है वो? वह है एएमयू। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर होगा। हाल ही में मुख्यमंत्री मत्स्य संपदा योजना को किसने मंजूरी दी है? राइट आंसर है उत्तराखंड। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। हाल ही में यूनेस्को द्वारा किस शहर को देश का प्रथम साहित्य का शहर बनाने की घोषणा की गई है? सही आंसर है कोझिकोड। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का यहां पे सही आंसर होगा। हाल ही में किस राज्य के हाईकोर्ट ने महादेव वन्यजीव अभयारण्य में टाइगर रिजर्व के गठन का आदेश दिया है? वह है Goa high court. Option number B होगा। प्रतिरोधकता में कब परिवर्तन नहीं होता? सही आंसर है प्रतिरोधक की आकृति में परिवर्तन होने पर। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। उसके बाद नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसमें सबसे अधिक गलनांक और क्वथनांक होता है? सही आंसर है कार्बन में। कार्बन में जो है सबसे अधिक गलनांक और क्वथनांक होता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है, एक गैल्वेनोमीटर का उपयोग किया जाता है। सही आंसर है विद्युत प्रवाह की दिशा का पता लगाने के लिए। गैल्वेनोमीटर का उपयोग किसमें किया जाता है? तो विद्युत प्रवाह की दिशा का पता लगाने के लिए। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन दिया हुआ है इसमें कह रहा है कि लेंस द्वारा बनाई गई छवि सीधी होती है, इस तरह की छवि बनाई जा सकती है। सही है, अवतल लेंस में प्रतिबिंब वस्तु से छोटा हो। ऑप्शन नंबर बी होगा। निम्नलिखित बलों में से कौन सा बल संपर्क बल है? वह है घर्षण बल। ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट, ध्वनि की प्रबलता घटाने के लिए हमें ध्वनि के कंपनों को क्या करना होगा? सही है, ध्वनि के कंपनों का आयाम घटाना होगा। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भूकंप मुख्य प्रघाती तरंगों से पहले किस प्रकार की ध्वनि उत्पन्न करते हैं?
अपश्रव्य ध्वनि जो है यह उत्पन्न करते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ बी जो है यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। कोई यात्री किसी गतिमान रेलगाड़ी में एक सिक्का उछालता है जो उसके पीछे गिरता है, इसका यह अर्थ है कि रेलगाड़ी की गति क्या होगी? तो रेलगाड़ी की जो गति है वह त्वरित है। ऑप्शन नंबर यहाँ ए इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन आप देख लीजिए। इसमें दो कण कुछ दूरी पर रखे हैं, यदि दोनों कणों के द्रव्यमान दोगुनी कर दिए जाए तथा इनके बीच की दूरी अपरिवर्तित रखें तो इनके बीच का गुरुत्वाकर्षण बल क्या होगा? तो इसके बीच का गुरुत्वाकर्षण बल जो है वह चार गुना हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ बी इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, ऋणात्मक कार्य के प्रकरण में बल एवं विस्थापन के बीच कोण होगा कितना? सही आंसर है 180 डिग्री, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंद्रधनुष बनने में प्रकाश की कौन सी परिघटनाएं सम्मिलित होती है? ऑप्शन दिया हुआ देखिए यहाँ पे परावर्तन, अपवर्तन तथा विक्षेपण, इसका और भी ऑप्शन दिया हुआ है इधर। ऑप्शन नंबर बी है अपवर्तन, विक्षेपण तथा पूर्ण आंतरिक परावर्तन, सी में है अपवर्तन, विक्षेपण तथा आंतरिक परावर्तन और डी में है विक्षेपण, प्रकीर्णन तथा पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी, अपवर्तन, विक्षेपण तथा आंतरिक परावर्तन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब प्रकाश नेत्र में प्रवेश करता है तो अधिकांश अपवर्तन कहाँ होता है? वह होता है स्वच्छ मंडल यानी कि कॉर्निया पर। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, यदि कोई बल्ब 100 जूल की ऊर्जा का उपयोग करता है और 20 सेकेंड तक चालू रहता है तो बल्ब द्वारा खपत की जाने वाली शक्ति जो है वाट में कितना हो जाएगा? वह हो जाएगा देखिए यहाँ पे 5 वाट हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक धुएं से भरे कमरे में प्रवेश करने पर प्रकाश की एक बारीक किरण इनमें से किसके कारण दिखाई देती है? तो यह दिखाई देखिए प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। उदासीनीकरण अभिक्रिया है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी होगा, रासायनिक परिवर्तन जिसे उत्क्रमित नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए अब अगला क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया में डुबोने पर पीएच पेपर का रंग हल्का नीला हो जाता है, यह दर्शाता है कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या है? सही है, यह दुर्बल क्षारक दर्शाता है। ठीक है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या है? दुर्बल क्षारक। ऑप्शन नंबर यहाँ बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नाइट्रोजन गैस का रासायनिक प्रतीक क्या होगा? सही है N2। नाइट्रोजन गैस का रासायनिक प्रतीक क्या है? तो वह है N2। ऑप्शन नंबर यहाँ बी हो जाएगा सही। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, खाना पकाने के बर्तन बनाने में एल्यूमिनियम काम आता है, एल्यूमिनियम के कौन से गुण धर्म इसके लिए उत्तरदायी है?
तो वह हो जाएगा देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी में जो दिया हुआ एक और चार, एक और चार यानी कि उच्च ऊष्मीय चालकता और उच्च गलनांक, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही। उसके बाद नेक्स्ट है एक्वारेजिया का संयोजन है। सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखिए सांद्र एच सी एल का जो रेशियो होगा वो थ्री हो जाएगा और सांद्र एच एन ओ थ्री या नाइट्रिक अम्ल का जो रेशियो होगा वो वन हो जाएगा। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का तीन हो जाएगा और नाइट्रिक अम्ल का क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, यानी कि तीन अनुपात एक। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट है दिए गए तत्वों A B C D E परमाणु क्रमांक क्रम से दो तीन सात दस तथा तीस में से सामान्य आवर्त से संबंधित है, तो वह संबंधित हो जाएगा देखिए यहाँ पे B C D, option number B इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। आप चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, एक तत्व जो सभी कार्बनिक यौगिकों आवश्यक अवयव है संबंधित है, किस समूह से संबंधित है? तो वह संबंधित है देखिए समूह चौदह से, ऑप्शन नंबर यहाँ बी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, परमाणु त्रिज्या को किसमें मापा जाता है? सही आंसर है नैनोमीटर में। परमाणु त्रिज्या को किसमें मापा जाता है? तो नैनोमीटर में मापा जाता है, option number B. Next question, amoeba, spirogyra और यीस्ट से जनन की सामान्य विशेषता क्या होती है? वह है ये अलैंगिक रूप से जनन करते हैं, ये अलैंगिक रूप से क्या करते हैं, जनन करते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ ए जो है यार देखिए सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे 74, इस पे है कि किशोरावस्था के दौरान मानव शरीर में अनेक परिवर्तन होते हैं, उस परिवर्तन पर चिन्ह लगाएं जिसका संबंध लड़कों में लैंगिक परिपक्वता से है। वह हो जाएगा देखिए आवाज का भारी होना, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद मानव शरीर में वसा निम्नलिखित में भंडारित होती है, यह होती है वसा ऊतक में। मानव शरीर में वसा जो है यह वसा ऊतक में भंडारित होती है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किसकी अनुपस्थिति के पत्तियों में प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा? सही है क्लोरोफिल, ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, इस पे कह रहा है कि प्रोटोजोआ किस रोग के रोगकारक होते हैं? प्रोटोजोआ तो वो हो जाएगा देखिए यहाँ पे मलेरिया के। मलेरिया किस वजह से होता है? प्रोटोजोआ के वजह से, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। उसके बाद अपस्मार यानी कि मिर्गी से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? सही आंसर है यहाँ पे मस्तिष्क हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए 79, कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाता है? सही है क्लोरोप्लास्ट। कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाता है? क्लोरोप्लास्ट को कहा जाता है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि ऊर्जा उत्पादन के दौरान ग्लूकोज का पायरुवेट में विघटित कहाँ होता है?
तो यह होता है कोशिका द्रव्य में। कहाँ पे होता है? कोशिका द्रव्य में होता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इसके आगे जो है फ्रेंड्स, यहाँ से देखिए मैथ और रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो इसका आंसर की हमारे टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दिया जाएगा, वहाँ से देख के आप लोग इसको खुद से सॉल्व कर लीजिएगा। उम्मीद करते हैं कि आज का सेशन भी आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। एक बार कमेंट्स करके जरूर बताइएगा कि ये सेशन आप लोगों को कैसा लगा। तो ऐसे वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।